सभी को नमस्कार। आज बात करेंगे इस चित्रकथा के बारे में, इस कॉमिक्स के बारे में, जो AMAR CHITRA KATHA की तरफ से प्रकाशित हुई है। और AMAR CHITRA KATHA काफ़ी पुराना पब्लिकेशन है, नाइनटीन सिक्सटी से चला रहा है और हमारी इंडियन माइथोलॉजी को, कल्चर को, काफ़ी सारे टॉपिक्स पे AMAR CHITRA KATHA हमको देखने को मिलती है, नई पुरानी अलग टाइप की, बड़ी बड़ी RAMAYANA MAHABHARATA उन पर भी चित्रकथाएँ आई हैं। अब्दुल कलाम है, हमारे जो जितने भी फ्रीडम फाइटर्स वगैरह हैं, जो भी हिस्टोरिकल जो हमारे कैरेक्टर सब पे आई हैं। तो ये थोड़ी मेरे को एक यूनिक लगी, इसलिए मैंने कहा इसका रिव्यू करना बनता है। और मैं लगभग दस ग्यारह साल से नेवी के कैंपस में नौकरी कर रहा हूँ, जॉब कर रहा हूँ मैं केंद्रीय विद्यालय में, तो उस लिहाज से भी ये बनता है, ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे। तो इसका नाम रखा है Naval Journey of India. इसमें क्या दिखा रखा है देख लेते हैं। Millennia of sea travellers travel sorry. तो इसमें दिखा रखा है कि इंडियन नेवी की शुरुआत कैसे हुई, नेवी का कहाँ क्या कल्चर है, क्या उसका इतिहास है, वो दिखाने की कोशिश की है। चित्र काफ़ी सुंदर लगे मुझे ना। इन सब AMAR CHITRA KATHAओं में से मेरे को एक ही शिकायत रहती है, मेरे को हमेशा रहती है कि जो आर्टिस्ट होता है ना, जो AMAR CHITRA KATHA तो आपने बता दिया एडिटर कौन है, कहाँ से स्टोरी ली है, किसने हेल्प करी है, पर है ना ये जो पेंसिलर का नाम हमेशा गायब कर जाता है। और RAJ COMICS मेरी हमेशा फेवरेट इसलिए रही है, जो शुरुआत से ही पहले काफ़ी लो लेवल की मुझे लोगों को लगती होगी, अब तो काफ़ी आगे पहुँच गई है, कि इसका सबसे अच्छी बात है उनकी ऑनेस्टी मुझे पसंद आती थी। हमेशा ही वो सारा हमको क्लियर कर देते थे कि पेंसिलिंग किसने करी है, किन किन लोगों ने क्या क्या काम किया, आप स्पष्ट रूप से देख पाते थे। देखिए कि हनीफ जरीन जी ने इसको लिखा है, पेंसिलिंग किसने करी है, इंक किसने करा है, कलर किसने किया है, सारा कुछ इसमें क्लियरली लिखा जाता है कि ये इसमें है। वो मुझे पसंद आता है। यहाँ पे आर्टिस्ट का नाम गायब कर देते हैं, लेकिन और काफ़ी जब सुंदर आर्ट लगता है तो हम भी जानना चाहते हैं कि किसने ये आर्ट बनाया होगा। खैर, पर बुक बहुत अच्छी बनाई है, आगे देखते हैं इसमें। तो इन्होंने शुरुआत करी है, हमारे एक बच्चा है और उसके दादाजी हैं, वहाँ से स्टोरी को बिल्डअप करा और दादाजी उसको स्टोरी सुनाते हैं। ठीक है, आगे चलती है स्टोरी। ये पेज इसके मैपली तो है, बट अच्छी क्वालिटी के वाइट पेज है, बढ़िया। इसमें बात शुरुआत में ना हिस्ट्री जियोग्राफी से शुरुआत की है। सबसे पहले जैसे हमको पता है, अगर आपको नहीं भी पता हो तो, अर्थ के सारे जो भूखंड थे, जो उनके कॉन्टिनेंट्स, मैं वर्ड यूज़ करूँगा, हालांकि कॉन्टिनेंट उसके लिए ठीक नहीं रहेगा। एल्फ्रेड वेगनर नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने प्लेटा टेक्टोनिक्स थ्योरी दी थी। हमारे जो अर्थ है वो टेक्टोनिक प्लेट्स की बनी होती है, और उस प्लेट जो प्लेट्स होती हैं वो उसमें आपके कॉन्टिनेंट्स यानी कि जो महाद्वीप और ओशियंस यानी कि जो महासागर है वो सब इंक्लूड होते हैं। मतलब प्लेट में ऐसा कुछ नहीं होता कि ज़मीन और पानी, बड़ी बड़ी प्लेट से बनी हुई है। ऐसा हम लोग सात, कई लोग सात बताते हैं, कई चौदह बताते हैं, उसमें कि छोटी बड़ी प्लेट्स होती हैं। तो मेजर प्लेट सेवन है और साथ ही महाद्वीप है, इसलिए कोइंसिडेंस होता है लोग उसको महाद्वीप समझ लेते हैं एक्चुअली। तो ऐसा बोलते हैं कि सारे भूखंड एक थे, फिर वो अलग हुए और इस प्रकार से महाद्वीपों का निर्माण हुआ। हालांकि फाइव हंड्रेड मिलियंस ऑफ ईयर्स में, ठीक है ना, वो बार बार चीज़ें रिपीट भी होती हैं ये चीज़ें, पर फिलहाल इतना डीप में कहीं जाना है नहीं हमको। तो भूखंड एक थे इसमें दिखा रखा है, और जब वो अलग हुए तो इस प्रकार से महाद्वीप बने। और एक इन्होंने बात और बता रखी कि अफ्रीका का पार्ट था इंडिया पहले, इंडिया अफ्रीका से अलग हुआ और जाकर के सीधा एशिया से टकराया, ठीक है। टकराया तो जब दो प्लेट्स आपस में टकराती तो उठ जाता है एक पार्ट ऊपर। अगर आप दो शीट्स को लेकर के कभी टकराने की कोशिश करना, कुछ पार्ट उठ जाएगा या दब जाएगा। तो जो उठ गया वो हिमालय बना। तो वो वहाँ से शुरुआत की इन्होंने, किस तरीके से इंडिया बना, फिर जो उसमें कल्चर वगैरह दिखा रखा है, और सी जर्नी का कहाँ से बीज पड़ा, हड़प्पा मोहनजोदड़ो की वो सभ्यता वो सब बता रखी है। उसके बाद में कहाँ से ट्रेड शुरू हुआ, कलिंग वगैरह दिखा रखे हैं, लोथल वगैरह। और ना ऐसा शिप मैंने देखा था, पी एस वन एक मूवी आई थी साउथ की, उसका एक और पार्ट आएगा पी एस टू भी, जिसमें चोल साम्राज्य के बारे में बता रखा है। तो बिल्कुल एक्जैक्टली ऐसा ही था, इसको देखते मेरे को उसकी याद आई। और उसमें इसका जिक्र भी है, मतलब चोल के बारे में जिक्र है, हालांकि ये तो कलिंगा के बारे में बात है। इसमें हमारे जो आ, समुद्र मंथन हुआ था उसका भी जिक्र हुआ था। जो भी ओशन से या उसकी जर्नी से रिलेटेड चीज़ें हैं सबको इंक्लूड किया गया है, कैसे बिजनेस होता था, है ना। ये वरुण शायद देव, वरुण देव होंगे, तो सारा इसमें पूरा हिस्टोरिकल माइथोलॉजिकल एस्पेक्ट सारे बता रखे हैं, किस किस पार्ट को कवर किया जाता था। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी है ये बच्चों के लिए, ठीक है। और पूरा इसमें फिर बीच में ब्रेक भी है, जैसे दादाजी उसके बीच में कन्वर्सेशन है, बीच में कहीं खाना खा रहे हैं, बाहर कहीं देख रहे हैं, फिर स्टोरी शुरू हो जाती है। इस तरीके से इसको इंटरेस्टिंग बनाया गया था कि बच्चे बोर ना हो हैवी इन्फॉर्मेशन से, ठीक है। और फिर इसमें दिखा रखा है कि जब ट्रेड होता था तो उसमें मसालों का यानी स्पाइसेस का बड़ा पार्ट होता था और बहुत ही वैल्यूएबल माने जाते थे, क्योंकि एक विशेष पार्ट में होते थे, गर्म क्षेत्रों में मसाले होते थे। और इसमें सऊदी अरब अरब वगैरह का बता रखा है कि अरबियों ने जो एक वो मिथ भी बना रखी थी, वो सीक्रेट बताते नहीं थे। जो सिनामोम होती है उसका भी उन्होंने बता रखा है कि उन्होंने एक मिथ बना रखी थी कि एक पक्षी से होता है ये, उनको ये नहीं बता रखा था कि कैसे मसाले उगते हैं। तो वो सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं, है ना। अशोक वगैरह, सम्राट अशोक वगैरह सारा दिखा रखा है जो। और ये देखिए चोल वंश वाला, ये देखिए around the ninth century C E a southern Indian dynasty rose the power the Cholas. तो ये चोल वंश का ही है जो P S one P S two movie आ रही है। काफ़ी सुंदर खूबसूरत फिल्म थी वो। पूरा बता रखा है कि किस प्रकार से स्टोरी इंडिया, किस प्रकार की स्टेचू वगैरह थी, पूरा देखिए आपको इसमें रूट पता लगेगा आपको। सॉरी मैंने उल्टा दिख दिया। ये देखिए इंडिया वगैरह बना हुआ, तो पूरा आपको उन, और ये इस तरफ का जो तट है, जैसे मैं फ़िलहाल गुजरात में हूँ तो ये, और मुंबई वाला जो तट वगैरह वो कितना इंपॉर्टेंट रहा होगा ट्रेड्स वगैरह के लिए। और फिर ब्रिटिशर्स वगैरह आए वो भी इसमें आगे आएगा, है ना, किस प्रकार से होता था ये शायद पूरा। फिर भी बीच में दादा पोता की, क्योंकि ना लाइट बनाए रखना है इसको, बत्तीस पेज की स्टोरी है पर बीच बीच में ये आपको ऐसे ब्रेक आते रहेंगे, ठीक है ना। तो पूरा बता रखा है। अच्छा वास्को डी गामा जिन्होंने एक अलग पाथ खोजा था वो भी इसमें इंक्लूड किया गया है। इन्फॉर्मेशन काफ़ी इलस्ट्रेटिव है ये, मतलब एक comics की तरह ग्राफिक नॉवल की तरह नैरेटिव वैसा नहीं है, मतलब डायलॉग्स कम मिलेंगे, नरेशन ज़्यादा नहीं, इलस्ट्रेटिव है। मतलब छत्रपति शिवाजी और सबका इसमें जिक्र है। और इसमें जो है फिर आगे ब्रिटिश साम्राज्य जो वो आए थे एज ए ट्रेडर्स आए थे वो भी इसमें पूरा सीन दिखा रखा देखिए, है ना। और बीच में जो है किस प्रकार से विद्रोह वगैरह होते थे, तो सारी चीज़ों को शामिल करते हुए पूरा एक बता रखा है कि किस प्रकार से ये थ्रेड्स आपस में है, किस प्रकार से इंडियन नेवी की स्थापना हुई, डेफिनेटली ब्रिटिश राज में हुई और बाद में बहुत कम इंडियन ऑफिसर हुआ करते थे, सारी बातें इसमें दिखा रखी हैं। और लास्ट में इंडियन नेवी ने कैसे प्राइड से देखिए पूरा ये सीन देखिए, तिरंगा वाला या जो ऑफिसर्स वाला, तो इस तरीके से उसको पूरा आपको कनेक्ट कर देती है ये स्टोरी। छोटा छोटा बीच में दादा पोता का संवाद दे रखा है इसमें। तो बत्तीस पेज की स्टोरी है और इसमें देखिए टेस्ट और नॉलेज भी है, क्विज दे रखा है, उसके आंसर्स भी दे रखे हैं, क्विज भी दे रखा है पूरा, और काफ़ी कुछ दे रखा है इसके अंदर। मैच द फॉलोइंग वाला है, जैसे हमने चित्र जो देखी कि तो आप इसको मैच करो, ठीक है, जिससे इसमें आंसर देखा पहले गाड़ी देख रखा, तो ये जो है वो कलिंगा एम्पायर वाला शिप था। इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छी लगी मुझे AMAR CHITRA KATHA का लोगो देखा तभी मैंने कहा इसको देखते हैं। आर्ट वगैरह मुझे तो काफ़ी पसंद आया, बस आर्टिस्ट का नाम भी देते तो अच्छा रहता। और जो भी सीन वगैरह बनाए काफ़ी ऑथेंटिक बनाए इन्होंने, इन्फॉर्मेशन काफ़ी ऑथेंटिक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी मुझे, इसलिए मैंने सोचा इसका रिव्यू करते हैं। तो I hope कि आपको मेरा ये रिव्यू पसंद आया होगा। अंत तक बनने के लिए और सपोर्ट करने के लिए सभी को धन्यवाद। मिलते हैं किसी और वीडियो में।